ट्रेडर्स एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है, तो यहाँ पर हम 500 क्वांटिटी को शॉर्ट करने वाले हैं। रिजेक्शन जोन के आसपास है हम लोग, तो यहाँ पर हमने 500 क्वांटिटी शॉर्ट कर दिया है। रिजेक्शन लेवल से मार्केट ऊपर आने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, कोई इशू की बात नहीं। शॉर्ट किया हमने अराउंड 470 लेवल्स के आसपास, so this is the level 470। Stop loss हम प्लान करेंगे थोड़ा सा इसके ऊपर दे देंगे क्योंकि यहाँ पर कॉमन सबका स्टॉप लॉस वगैरह पड़ा होगा, तो हम स्टॉप लॉस प्लान कर रहे हैं अराउंड 590 का। तो ये एग्जिट एस एल एम 590 का हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। एंड, uh, टारगेट की अगर हम बात करें तो टारगेट बैठ रहा है अपना, इसके नीचे सरप्राइज तो आने वाला है, तो what we will do, target हम बिठा देते हैं अराउंड, इसका नीचे है 344। तो टारगेट अभी यहाँ पर तो हम लोग नहीं रख सकते क्योंकि हमने यहाँ पर 500 क्वांटिटी में काम किया हुआ है। स्टॉप लॉस मेंटेन कर रहे हैं एज ऑफ now. जैसे ही कॉस्ट के नीचे थोड़ा बहुत जाता है, जितना लेट्स से हम लोग ने 470 पे शॉर्ट किया हुआ है तो 410, 420 या 430 के आसपास आता है, तो हम लोग इसको फिर <clears throat> कन्वर्ट कर देंगे। मुझे लगता है ऐसा देखिए इसने एज ऑफ now यहाँ पर ब्रेकआउट वगैरह दिया हुआ, रिजेक्शन दे रहा था ये। यहाँ पर जब हमने ट्रेड लिया तो वो टाइम पे इसका रिजेक्शन बैठ रहा था लाइक this. अगर हम प्रॉपरली इसको ड्रॉ करें, यहाँ पर ये रिजेक्शन बैठ रहा था, फिर अगेन जब ये वाला रिजेक्शन वाला कैंडल बैठा तो हमने शॉर्ट किया हुआ है। मुझे लगता है कि this can be a fake breakout क्योंकि मार्केट जिस हिसाब से डाउन है और डेली चार्ट पे मैं आपको बताऊंगा लास्ट में, तो मुझे लगता है कि मार्केट अगेन ये लेवल्स को भी ब्रेक करते हुए और नीचे की तरफ आ सकता है। यहाँ पर हमने डिस्कस किया था समथिंग, मैंने आपका, आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर किया हुआ था और वो एक अच्छा मोमेंटम ऑलमोस्ट 317 के आसपास से, तभी मैंने आपको बताया था कि एक अच्छा मोमेंटम है, वहाँ से 100-150 पॉइंट ऊपर गया, बट वो सस्टेन नहीं कर पा रहा है। ओके, एक चीज़ भी मैंने साथ में लिखी हुई थी कि, अ, सेटअप तो अच्छा है बट टारगेट का थोड़ा सा इशू लग रहा है क्योंकि मेजर ट्रेंड के वो अपोजिट साइड है ये। तो वहाँ से मैंने भी एक लेसन लर्न किया कि अगर मैं सेम ट्रेंड को फॉलो करता हूँ तो मेरा टारगेट ज़्यादा इजीली फॉर्म हो जाएगा, लाइक इजीली अचीव हो जाएगा। तो इसलिए मैंने ट्रेंड को फॉलो करते हुए ये रिजेक्शन, ये रिजेक्शन, ये रिजेक्शन पे हमने शॉर्ट किया हुआ है। लेट्स सी क्या ये रिजेक्शन करते हुए नीचे आता है या मुझे गलत साबित करता है, वो ऊपर की तरफ अपना ट्रेंड चेंज करते हुए ऊपर की तरफ आ जाता है। करंटली अगर हम देखें तो 505 के आसपास चल रहा है, ये 14-15,000 का लॉस चल रहा है, 590 का अपना स्टॉप लॉस है। मैं आपको अपडेट करता हूँ नेक्स्ट मोमेंटम। So traders, market back to pavilion as expected कि यहाँ पर ट्रैप करते हुए मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है। तो now what we will do, यहाँ पर अभी हम लोग ने जो स्टॉप लॉस लगाया था उसको मॉडिफाई करते हुए हम अपना टारगेट लगाएंगे। टारगेट इज 344, तो क्विकली यहाँ पर लगा देते हैं मॉडिफाई लिमिट Target is our thirty six thousand three forty four, ये हमने अपना टारगेट लगा दिया है। करंटली ऑलमोस्ट 16,000 20,000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। सिंपल सा साइकोलॉजी ट्रेडर्स, ट्रेंड को फॉलो करते हुए मैं, अगर आप ये भी अगर कंटिन्यूस नोटिस कर रहे हो कि मैं ट्रेंड के ऑपोजिट साइड नहीं जा रहा हूँ, ट्रेंड के साथ जा रहा हूँ, उसके पीछे का लॉजिक बहुत सिंपल है। मार्केट बहुत सिंपल वे में ट्रेंडी चल रहा है और उसमें मेहनत बहुत कम लग रही है। वैसे जनरली क्या होता है, रिट्रेसमेंट्स वगैरह बड़े होते हैं तो वहाँ पर हम प्लान कर सकते हैं कि चलो ट्रेंड के ऑपोजिट साइड चले जाओ और फिर ईजी टारगेट डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट्स के भी मिल जाते हैं। ओके, कल भी अगर आपने परसों नोटिस किया होगा कि मैंने स्विंग ट्रेड भी की थी तो मैंने शॉर्ट किया हुआ था bank nifty को, उसमें इजीली ढाई सौ पॉइंट्स के आसपास अपने को कैप्चर करने के लिए मिला था। आज भी अपॉर्चुनिटी थी स्विंग की, बट मुझसे मिस हो चुकी है वो, क्योंकि मार्केट गैप डाउन खुला था तो मेरा इतना ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं था कि वो इतना ज़्यादा फॉल। हाँ, एक्सपेक्टेशन था कि सौ डेढ़ सौ पॉइंट तो मिल सकता है, बट इतना ज़्यादा फॉल थोड़ा एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा ही है वो, तो इसलिए मैंने उसको अवॉइड किया क्योंकि वो गैप डाउन ओपनिंग था, नॉर्मल ओपनिंग होता और वो अच्छे लेवल्स को ब्रेक कर देता। मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर देखिए, ये डेली चार्ट है अपना, यहाँ से अगर हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं, ये सपोर्ट सपोर्ट सपोर्ट, तो देखिए यहाँ पर लोगों के एक्सपेक्टेशन थे कि यहाँ से वो बाउंस बैक करेगा, एक रिट्रेसमेंट करते हुए एक बाउंस बैक करेगा, बट ये सरप्राइजिंगली उसने सीधा गैप डाउन खुलते हुए फॉल किया हुआ है। तो मेरा ये एक्सपेक्टेशन था कि यहाँ थोड़ी सौ डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट ओपन होते ही फिर वो थोड़ा साइडवेज वगैरह बिहेव कर सकता है, बट मार्केट इतना ज़्यादा नीचे आया वो एक्सपेक्टेशन से नहीं था, तो इसलिए मैंने स्विंग ट्रेड वगैरह भी नहीं किया यहाँ पर। तो यहाँ पर टारगेट लगाया हुआ हमने 344 का, आई थिंक वो प्रॉपर है 344, यस दैट्स राइट। अपडेट करता हूँ ट्रेडर्स में आपको next momentum. So traders, market smoothly fall कर रहा है, ऑलमोस्ट 26-27,000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। टारगेट है अपना 344 का। देखिए यहाँ पर वो अगेन टेस्ट करने के लिए आया है, बहुत लोगों के यहाँ पर स्टॉप लॉस वगैरह पड़े होंगे, तो प्रोबेबिलिटी इज़ वेरी हाई जिस हिसाब से रिजेक्ट करते हुए नीचे की तरफ आ रहा है कि अपना टारगेट वो अचीव कर देगा। ट्रेंड को फॉलो करते हुए सिंपल सा ट्रेड पे हमने काम किया हुआ है। वेट करते हैं टारगेट के लिए, पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि थाउजेंड पॉइंट्स मोमेंटम के बाद ट्रेड लिया है तो थोड़ा तो पेशेंस टेस्ट होगा कि उसको एग्जैक्टली कहाँ जाना है, क्या करना है, किसके स्टॉप लॉसेस लेने हैं, बायर्स के लेने हैं या सेलर्स के लेने हैं। अभी तक जिस हिसाब से वो मोमेंटम कर रहा है तो क्लियर दिख रहा है बॉस, हाँ ये मोमेंटम था, यहाँ पर ब्रेकआउट्स वगैरह पे लोग ट्रैप हो गए एंड फिर अब मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है, अपना मेजर ट्रेंड को वो रिज्यूम कर रहा है। वेट करते हैं ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ नेक्स्ट मूव ये कैसे करता है। सो ट्रेडर्स, टारगेट अपना अचीव हो चुका है, बुक किया हमने 61,307। सिंपल सा सेटअप है ट्रेडर्स, जैसे कि हमने यहाँ पर डिस्कस किया।
ये मैंने एक सिंपल सी ट्रेंड लाइन ड्रॉ की, रिजेक्शन रिजेक्शन रिजेक्शन, यहाँ पर रिजेक्शन आया, यहाँ पर रिजेक्शन आया, यहाँ पर रिजेक्शन आया। आप देखिए थॉट प्रोसेस कैसा चल रहा है डेली चार्ट के ऊपर। हाँ, वैसे जनरली मैं क्या करता हूँ, ट्रेंड के ऑपोजिट साइड जाके देखता हूँ कि चलो अच्छा सेटअप मिल रहा है तो वहाँ पर जाके ट्रेड वगैरह करता हूँ। बट ये लेवल्स के ऊपर अगर हम बात करें, अगर हम लोग बड़े टाइम फ्रेम के ऊपर बात करें तो यहाँ पर साइकोलॉजी बनती है। क्या साइकोलॉजी बनती है कि ये लेवल से काफ़ी लोगों के एक्सपेक्टेशन होगी कि एक अपसाइड मोमेंटम आ रहा है। अपसाइड मोमेंटम आने का चांस था यहाँ पर, बहुत ब्राइट चांस था, मैं भी एक्सपेक्ट करता पर्सनली। बट आज के दिन पे ये गैप डाउन खुलना और ऐसा फॉल करना, देखो न्यूज़ है कुछ भी है वगैरह वगैरह, वो एक्स वाई जेड हम we will discuss only in charts की चार्ट्स के ऊपर क्या दिख रहा है और कैसे मोमेंटम हुआ है। तो ये जो है आज का जो कैंडल है वो ज़्यादा सरप्राइजिंग है और गैप डाउन खुलते हुए इतना ज़्यादा फॉल करना, this is very much like surprising. तो ये लेवल्स पे साइकोलॉजी आज की क्या होगी कि फॉल कर रहा है, बाय करो बाय करो बाय करो बाय करो बाय करो। बहुत लोगों ने, आप थोड़ा न्यूज़ चैनल्स वगैरह में भी सुन रहे होंगे, थोड़ा बहुत बाय वगैरह मैं ज़्यादा देख रहा हूँ यहाँ पर, मैं शेर खान में भी देख रहा हूँ कि बाइंग की मूड जो है बहुत ज़्यादा कि मार्केट फॉल कर गया कर गया, बाय करो बाय करो बाय करो। बट ये भी देखना है हमको ट्रेंड क्या चल रहा है, किस हिसाब से चल रहा है। तो यहाँ पर मैंने ये लेवल्स के आसपास देखो, यहाँ पर रिजेक्ट किया, थोड़ा सा वेट किया, फाइनली मैंने यहाँ पर 1251 और 52 के आसपास मैंने ट्रेड वगैरह यहाँ लिया होगा। ये देखिए आपको दिख रहा है, ये मैंने ये ट्रेड लिया, ये 1251 वाला मेरा एक्चुअल में bank nifty दिसंबर फ्यूचर वाला ट्रेड। तो एग्जैक्टली हमने ये कैंडल पे रिजेक्शन देखते हुए शॉर्ट किया हुआ है, साथ में बड़ा टाइम फ्रेम भी सपोर्ट कर रहा है, क्लियरली ब्रेकडाउन ये वो। कंफ्यूजन ना हो आपके लिए मैं इसलिए फिर से क्लियर कर देता हूँ कि मैंने टेलीग्राम पे आपके साथ एक बाइंग वाला सेटअप शेयर किया था। वो क्या था, वो ये सेटअप था, ऐसा ब्रेकआउट आया था जहाँ पर 317 के आसपास स्नैपशॉट में भी है वो 317 वाला लेवल, वहाँ से 100 से 150 पॉइंट ऊपर गया। फिर ये देखिए ये लेवल्स के आसपास रिजेक्शन आया, नीचे गया, फिर अगेन देखो ये लेवल्स के आसपास रिजेक्शन आया। तो मुझे कुछ तो समझना पड़ेगा ना, कुछ तो अपना गियर चेंज करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि मैंने बोल दिया कि बस वो ऊपर ही जाते रहेगा, करेक्ट। तो I hope you understood the point कि यहाँ से 150 पॉइंट मोमेंटम हुआ है, उसके बाद मैं कुछ टाइम रुका रहा और फाइनली हमने ये जोन के आसपास शॉर्ट किया हुआ है। मंडे एंड ट्यूसडे को वीडियो नहीं आने वाली, मैं ब्रेक ले रहा हूँ क्योंकि अगर आप कैलकुलेट करोगे तो मैंने वीक में एक अच्छा अमाउंट कमाया है। तो मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा मैं ईजी डाउन हो जाऊँ। मैंने एक दिन ब्रेक लिया था इंट्राडे से, बट सेम चीज़ मैं कनेक्टेड था, स्विंग trading वगैरह कर रहा था, तो मुझे रेस्ट नहीं मिला। तो मैं चाहता हूँ कि इस प्रॉफिट को मैं आराम से एब्जॉर्ब कर सकूँ और फिर हम लोग फ्रेश ट्रेड्स वेडनेसडे से स्टार्ट करें। तो इसलिए मंडे एंड ट्यूसडे को वीडियोस नहीं आएंगी। Thanks for watching, will see in the next video.